Hello students, welcome to ATP star Kota. बच्चों, आज के इस छोटे से वीडियो में मैं आपको JEE Main 2022 की expected cut Off के बारे में बताने वाला हूं। यानी आपको यहां से आइडिया ऑलमोस्ट लग जाएगा कि कौन-कौन स्टूडेंट जो है वो JEE advanced 2022 के लिए क्वालिफाई कर चुका है, कौन अपनी अपनी प्रिपरेशन जो वो अब JEE advanced के लिए जो है वो कर सकता है। इससे पहले आपके कौन सी शिफ्ट में कितने मार्क्स आ रहे हैं ये जरूर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ताकि यहां से भी आइडिया लग सके कि आपकी जो परसेंटाइल है वो कहां पे बच्चों लाई कर रही है। ये जो भी बच्चों यहां पे मैं आपको एक्सपेक्टेड बताने वाला हूं ये कुछ एक पैरामीटर्स हैं, उनके बेसिस पे मैंने बताई है, तो ये भी मैं आपको बताने वाला हूं कि वो पैरामीटर्स क्या हैं। इसके अलावा यार जो भी बच्चे JEE advanced के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं वो यार बढ़िया से अपनी तैयारियों में जुट जाइए। और इसी वीडियो में मैं आपको एक फ्री रिसोर्स भी बताने वाला हूं जहां से आप JEE advanced की प्रैक्टिस जो है वो अपनी स्टार्ट कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यार। सबसे पहले मैंने यहां पे आपको 2019, 2020 और 2021 ये 3 इयर्स की यहां पे मैंने आपको Cut Off जो वो बताई है। ये वो Cut Off है जिन्होंने रेस्पेक्टिवली ईयर्स में JEE advanced के लिए क्वालिफाई किया था। यानी कि 2021 की बात करें तो जो जनरल कैटेगरी है बच्चों उसकी जो Cut Off गई थी वो 87 परसेंटाइल गई थी, और वही 2019 में 89.7 के अप्रोक्स थी और 2020 में वो 90 थी। इसका मतलब यहां से जब यहां गए तो थोड़ी सी इंक्रीज हुई और फिर 2021 में थोड़ी सी डिक्रीज हुई। बाकी में भी आप कैटेगरी में देख सकते हो कि थोड़ी थोड़ी 3-4 परसेंटाइल जो इसका यहां पे ड्रॉप आया है, इतनी परसेंटाइल जो बच्चों कम गई है। अब देखो यहां पे कम जाने के पीछे जो रीजन है वो आ, काफी अलग-अलग टाइप के रीजन है। जैसे कोविड था उस टाइम पे बच्चों की स्टडीज जो है वो इतनी अच्छे से नहीं हो पाई थी। आप देख पा रहे हो कि तीनों ईयर की मैं यहां पे आपके सामने परसेंटाइल Cut Off percentile जो लिखी हुई है। अब 2022 में एक्चुअली 2021 और 2022 में सिमिलरिटी क्या थी, तो अभी भी देखो सिचुएशन कोई बहुत ज्यादा सही नहीं थी, क्योंकि फर्स्ट अटेम्प्ट से पहले भी बहुत ज्यादा टाइम बच्चों को नहीं मिला था। फिर फर्स्ट और सेकंड के बीच में कुछ के बोर्ड के एग्जाम्स आ गए, किसी का कुछ हो गया, किसी का कुछ हो गया। फिर एग्जाम देते टाइम से भी बच्चों को बहुत सारी टेक्निकल इश्यूज और इस टाइप के इश्यूज आए। आपको अगर कोई इश्यू फेस हुआ तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो इस टाइप के इश्यूज फेस होने के बाद जो कंपटीशन आया है वो ऑलमोस्ट आप ऐसा मान सकते हो कि 2021 के लेवल तक आ गया, या फिर ऐसा बोले कि उससे थोड़ा सा नीचे गिर गया है। अगर हम अब बात करें सेकंड पैरामीटर जो होता है पेपर्स का लेवल, तो यार पेपर के लेवल की अगर हम बात करें तो आ, पेपर का लेवल ऑलमोस्ट सेम सा रहा है। ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा बड़ा डिफरेंस जो है वो पेपर के लेवल में आया। कुछ कुछ शिफ्ट इस बार भी ऐसी थी जिनमें अच्छा खासा और डिफिकल्ट पेपर जो पूछा गया था, साथ में ऐसी शिफ्ट भी थी जिनमें इजी पेपर जो वो भी पूछे गए। तो ऑलमोस्ट जो 2021 में हुआ था वैसे से पेपर हुए हैं। अब नंबर ऑफ अटेम्प्ट आ जाता बच्चों सबसे बड़ा फैक्टर। तो यार 2021 में आपके पास में 4 अटेम्प्ट दिए हुए थे, बट 2022 में वो आपके पास में अटेम्प्ट जो है वो रह गए थे 2 अटेम्प्ट।
तो क्योंकि चार अटेम्प्ट होने की वजह से बच्चों को लगातार मौके मिल रहे थे, उनकी जो जो भी गलतियां या कमियां रह रही थी उनको वो लगातार इंप्रूव करके अपने परसेंटाइल जो उसमें स्कोर में थोड़ा सा इजाफा कर ले रहे थे। बट इस बार वो दो ही अटेम्प्ट जो है वो इस बार आपको मिले हैं। तो इन पैरामीटर्स के बेसिस पे बच्चों मैं अगर कंपैरिजन करूं तो 2022 की परसेंटाइल जो जनरल कैटेगरी है उसके लिए आप अप्रोक्सीमेट 20 सॉरी 85.5 परसेंटाइल से लेके 87.5 परसेंटाइल तक मान सकते हो। अब इसके लिए बच्चे पूछेंगे सर मार्क्स जो वो कितने चाहिए, तो यार मार्क्स का तो आपको भी पता है कि अलग अलग शिफ्ट में बहुत बड़ा वेरिएशन, बहुत बड़ा गैप जो है वो आ जाता है इजी और डिफिकल्ट शिफ्ट के अकॉर्डिंग। बट अगर फिर भी मैं एक एवरेज मार्क्स की बात करूं, एक अगर रफली आपको आइडिया देना चाहूं तो वो 90 टू 100 मार्क्स अगर जिस बच्चे के आ रहे हैं तो वो ऑलमोस्ट इतनी परसेंटाइल जनरल कैटेगरी में अचीव कर लेगा। सिमिलर वे में ओबीसी में अराउंड इस परसेंटाइल के अराउंड वाला बच्चा जो वो एडवांस के लिए कट ऑफ कर जाएगा। और ये बाकी के भी बच्चों आप यहाँ पे देख के रख सकते हो, स्क्रीनशॉट जो वो लेके रख सकते हो। तीन दिन बाद आपका रिजल्ट जो वो आने वाला है, वहां पे भी आप देखोगे कि ऑलमोस्ट यही चीजें बच्चों आपको देखने को मिलने वाली है, ठीक है, क्योंकि पूरा एनालिसिस किया हुआ है तो इसी के बेसिस पे मैं आपको सारी चीजें जो बता रहा हूं। ओके स्टूडेंट, तो यार अब देखो इसके बेसिस पे आपको आइडिया लग गया होगा कि आपने JEE advanced के लिए क्वालिफाई किया है या नहीं किया। अगर मान लो कि जैसे आपका सिग्निफिकेंटली गैप है, अब अगर मान लो आपके जैसे 90 परसेंटाइल बन गए, यहां पे जैसे आपके मान लो 70 परसेंटाइल बन गए, तब तो कोई कंफ्यूजन वाला कोई पॉइंट ही नहीं है। अगर इस परसेंटाइल को अगर आपने क्रॉस कर दिया जैसे 90, 70, 68, तब तो आप बच्चों मान के चलिए कि 100% आप JEE advanced के लिए क्वालिफाई हो और आपको बढ़िया से तैयारी ऑलरेडी आपने स्टार्ट कर भी दी होगी। और अगर नहीं भी किए तो यार जुट जाइए, एक मौका मिला है आपको जो कि बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं मिल पाता, तो आपको मौका मिला तो बढ़िया से यार उसकी अच्छे से सीरियस होके तैयारी करके पेपर जो वो दीजिए। हो सकता है कि JEE Main में आपका दिमाग या आपका दिन उतना अच्छा नहीं था जितना आपका JEE advanced में हो जाए, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। JEE Main अगर अच्छा नहीं भी हुआ है तो भी बच्चों आप JEE advanced में बहुत अच्छा कर सकते हो। इन बच्चे थोड़ा सा जो टाइम है इसमें बढ़िया से अपनी प्रिपरेशन जो उनको ऑन रखिए। तो यार ये बात होगी JEE Main की Expected Cut Off की। अब जो बच्चे क्वालिफाई कर चुके हैं उनके लिए फ्री रिसोर्स तो मैं आपको बताने वाला हूं कि कहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। साथ ही साथ में ATP STAR का यार आरसीसी 3.0 बैच जो है वो भी चल रहा है, तो इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो। काफी सारे बच्चों ने ऑलरेडी इसको ज्वाइन कर लिया है, बहुत सारा फायदा उनको मिल रहा है, अच्छा मटेरियल सोल्व करने को मिल रहा है, बढ़िया उनकी प्रैक्टिस हो रही है और साथ ही साथ में मॉक टेस्ट भी उनको मिल रहे होंगे। चलिए अब देखो जो स्टूडेंट अपनी सेल्फ स्टडी कर रहे हैं और उनको ऐसा लगता है कि यार सर मेरे को ये बता दीजिए कि बेस्ट स्टडी मटेरियल इस टाइम पे कौन सा रहेगा जिसको मैं सोल्व कर लूं तो मेरी नैया पार है, तो यार आज ही हमने एक ये चीज जो है वो बच्चों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट निकाली है। आप ATP STAR की ऐप या वेबसाइट पे अगर आप जाओगे और वहां पे जैसे आप स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन पे जाओगे तो यहां पे आपको एक JEE advance exclusive study material दिखेगा। इसमें हमने आपके लिए प्रॉब्लम्स जो वो सेलेक्ट करके दे दी हैं ऑलरेडी, ताकि आपको किसी पर्टिकुलर चैप्टर की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स ना करनी पड़े। जो सेलेक्टिव और अच्छे प्रॉब्लम्स हैं वो आप डायरेक्टली यहां से सोल्व कर सकते हो। इसके अलावा यार बहुत सारा मटेरियल है, फॉर्मूला सीट अगर रिवाइज करनी है वो देख सकते हो, कोटा शॉर्ट नोट्स जो है वो आप यहां से देख सकते हो, कोटा के नोट्स आप देख सकते हो, फॉर्मूला चार्ट। तो ये सारी के सारा एक जो प्रैक्टिस सेक्शन है बच्चों, इसका फायदा आप उठा सकते हो, जो कि अभी के लिए हमने फ्री ऑफ कॉस्ट किया हुआ है। ओके स्टूडेंट्स, तो यार आई होप कि आपको जे jee Main की जो Cut Off है वो क्लियर हो गया होगा, आपको अच्छे से आइडिया जो वो भी लग चुका होगा कि कौन कौन जो वो क्वालिफाई कर रहा है। तो कमेंट सेक्शन में बच्चों आपको जरूर बताना है जो जो स्टूडेंट क्वालिफाई कर चुका है। ओके बच्चों, बेस्ट ऑफ लक।